हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं NCERT CLASS 6 के Chapter 4 को। इससे पहले हमने Chapter 1, 2 एंड 3 ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं और they are already in our playlist, तो you can read also that chapters also, ठीक है। आप लोग वो चैप्टर्स पढ़ सकते हैं और इससे चैप्टर से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेरी हो तो आप नीचे कमेंट करके वो बता सकते हैं, जो भी परेशानियाँ, ठीक है। अच्छा, जो लेक्चर वीडियो रहेगी वो हमारी बाइलिंगुअल फॉर्मेट में रहेगी, means Hindi and English both रहेगी, जिससे कि बोथ हमारे दोनों सेक्शंस के इंग्लिश एंड हिंदी मीडियम के जो बच्चे हैं वो ईजिली चैप्टर को समझ सकें, अंडरस्टैंड कर सकें, ठीक है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं Chapter 4, जो कि है इन द Earliest Cities, ठीक है। हमारे पुराने जो शहर हैं उनके बारे में ये चैप्टर है। जैसे कि इससे पहले हमने जो चैप्टर्स पढ़ा है वो हर चैप्टर कुछ ना कुछ छोटे क्वेश्चन से स्टार्ट होती है, तो ये भी चैप्टर हमारे एक छोटे से क्वेश्चन से स्टार्ट हो रही है। तो क्या है वो क्वेश्चन देखते हैं, सेविंग एन ओल्ड बिल्डिंग, ठीक है। मतलब जो हम पुरानी जो आप बहुत जगह घूमने जाते होंगे ना, सपोज कैलकाटा या मुंबई या और भी बहुत हिस्टोरिकल जगह, वहाँ पे आप बहुत ओल्ड मॉन्यूमेंट्स या बिल्डिंग्स देखेंगे। तो इन सभी बिल्डिंग्स एंड मॉन्यूमेंट्स को सेव करने के लिए हमारी जो गवर्नमेंट है, इंडियन गवर्नमेंट या बहुत से एन जी ओज भी कोशिश करते हैं। अच्छा, इन सभी ओल्ड बिल्डिंग्स को सेव करने के पीछे जो वजह है, कारण क्या है, वो आज हम समझेंगे, ठीक है। तो Jaspal and Harpreet were playing cricket in, uh, in the lane outside their home when they noticed the people who were admiring the uh, dilapidated uh, old building that the children called the haunted house. Jaspal और हरप्रीत जो है अपने गली के बाहर, अपने घर के बाहर एक जगह क्रिकेट खेल रहे हैं, कुछ भी खेल रहे हैं, ठीक है, खेल खेल रहे हैं। तो वो क्या देखते हैं कि कुछ जो लोग हैं किसी एक बिल्डिंग को देख के उसको बहुत एडमायर कर रहे हैं। डेलिपिटेटेड मतलब होता है जो पुराना जर्जर हुआ बिल्डिंग होता है ना, उसे डेलिपिटेटेड बिल्डिंग। ये मोस्टली ये जो वर्ड है ये मॉन्यूमेंट्स या ओल्ड बिल्डिंग्स के लिए यूज़ होता है, जो कि जिनका हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, पुराने हैं, ठीक है। तो ये बच्चे इस बिल्डिंग को जो है ना हॉन्टेड बिल्डिंग कहते हैं या हॉन्टेड हाउस कहते हैं। जैसे बोलते हैं ना बच्चे कुछ कुछ घरों को भूतिया बोलते हैं, भाई ये घर में मत जाना, ये डरावना है, तो उसी तरह से ये कहते हैं। Look at the architecture said one of the man. उनमें से जो एक आदमी है उसने कहा कि ये जो घर है इसका आर्किटेक्चर देखिए, आर्किटेक्चर मीन्स नक्काशी देखिए, इसकी जो बनावट देखिए कितनी सुंदर है। Have you seen the fine wood carvings, asked one of the women. उसमें से जो एक दूसरी वुमेन है वो बोलती है कि भाई ये जो बिल्डिंग है इसकी आर्किटेक्चर देखो, इसमें जो वुड कार्विंग्स है, वुड कार्विंग्स मतलब कि लकड़ियों से बने हुए जो कार्विंग्स हैं या जो लकड़ियों के जो काम है वो कितनी ही सुंदर है, ठीक है। इसमें से एक वुमेन बोलती है we must write to the minister so that she may she makes arrangement to repair and preserve this beautiful house. Why they wondered, would anybody be interested interested in the old run out run down houses. ठीक है, तो सबसे पहले तो ये दोनों जो बच्चे हैं इनको बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य लगा भाई कि भाई किसको इतनी फुर्सत है कि भाई ये जो ओल्ड मॉन्यूमेंट्स है या बिल्डिंग्स है इनको प्रिजर्व या रिपेयर करें, ये क्यों किया जाता है, ठीक है ना, इसके पीछे वजह क्या है, इसके पीछे कारण क्या है। तो इनको बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी हुई और जानने की इच्छा हुई। तो चलिए आज देखते हैं कि भाई ये जो ओल्ड बिल्डिंग्स है इन्हें क्यों प्रिजर्व करना चाहिए और क्यों किया जाता है ऐसा। तो चलिए पढ़ते हैं द स्टोरी ऑफ हड़प्पा। इससे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं ये चैप्टर। इससे पहले देखिएगा आई बटन में मैंने Chapter 1 और 2 एंड 3 ये तीनों चैप्टर शॉर्टलिस्टेड किए हुए हैं। आप चाहे तो आई बटन को क्लिक करके उन चैप्टर्स को पढ़ सकते हैं, या तो डिस्क्रिप्शन में भी ये सारे चैप्टर्स का जो लिंक है वो प्रोवाइड कर दूंगा मैं, ठीक है, जैसे कि आप जाके उनको पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं और ईजिली अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं, चलिए स्टोरी को हम पढ़ते हैं। The story of Harappa, Harappa की स्टोरी है ये कि very often old buildings have a story to tell. ज़्यादातर जो ओल्ड बिल्डिंग्स हैं उनकी जो स्टोरी है उसमें कुछ ना कुछ कहानियाँ हैं, उसके पीछे कोई ना कोई वजह है, कुछ ना कुछ इसके बारे में हम जान सकते हैं। क्या जान सकते हैं भाई? Nearly a hundred and fifty years ago when railway lines were being laid down for the first time in the Punjab, engineer stumbled upon the site of Harappa in present day Pakistan. ठीक है, जब आज से डेढ़ सौ साल मतलब एक सौ पचास साल पीछे अगर चले जाएंगे तो हम लोगों ने पढ़ा था ना फर्स्ट सेकंड चैप्टर में कि भाई रेलवे लाइन जो है करीब करीब एक डेढ़ सौ साल पहले ही बिछी है। तो जब इंजीनियर्स पहले पहले रेलवे लाइन्स को बिछा रहे थे पंजाब और जो आज का जो पाकिस्तान है उसकी तरफ, तब वो ये देख के बहुत ज़्यादा आश्चर्य हुए जब वो खुदाई उन्होंने स्टार्ट किया रेलवे लाइन्स के बिछाने के लिए। तो जो हड़प्पा की जो साइट्स हैं, हड़प्पा हम इसके बारे में और जानेंगे, फिलहाल अभी ये समझ लीजिए हड़प्पा के आसपास जब खुदाई स्टार्ट हुई तो उस समय के रेलवे इंजीनियर्स को बड़ा आश्चर्य हुआ, भाई मिट्टी के नीचे से ये जो ब्रिक्स है वो कैसे मिल रही हैं, ठीक है। तो ये देख के वो बहुत ज़्यादा पहले तो आश्चर्य हुए। To them it seem like a mound that was rich source of readymade high quality bricks. जब ये यहाँ पे खुदाई करते हैं तो यहाँ पे ऑलरेडी जो ब्रिक है वो बने बनाए थे और ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी के ब्रिक्स थे। So they carried off thousands of brick from the wall. इसीलिए इन सभी जो खंडरों से, इन सभी जो मॉन्यूमेंट्स हैं, इन्होंने बहुत सारे ब्रिक्स जो है धीरे धीरे निकाल निकाल के लेके आए और इससे वो उन्होंने क्या बनाया भाई, ये जो रेल जो हमारे पुराने रेलवे स्टेशन हैं या रेलवे के जो बिल्डिंग्स हैं उन्होंने वो कंस्ट्रक्ट करा, ठीक है। मेनी बिल्डिंग्स वर कंप्लीटली, और इसी वजह से बहुत सारे ऐसे बिल्डिंग जो पुराने हमारे बिल्डिंग्स हैं वो बहुत सारे बिल्डिंग्स डिस्ट्रॉयड हो गए क्योंकि उस समय के इंजीनियर्स को इसके बारे में या इसके महत्व के बारे में उतनी ज़्यादा जानकारी नहीं थी, ठीक है। Then about eighty years ago, ये जो बात है हम डेढ़ सौ साल पहले की बात कर रहे हैं, वन फिफ्टी ईयर्स एगो की बात कर रहे हैं, लेकिन आज से एटी ईयर्स एगो मतलब आज से अस्सी साल पहले की बात है, archaeologist found the site and realise that this was one of the oldest cities in the subcontinent, ठीक है। उस समय के जो आर्कियोलॉजिस्ट, जो पुरातत्ववेत्ता जो उन्होंने उस साइट में जब खुदाई किया, उसके बारे में जब पढ़ा, रिसर्च किया, तब उनको ये बात समझ में आई, रियलाइज़ की कि भाई हमारी जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है ये one of the oldest cities में से एक है, ये सबसे पुराने शहरों में से एक के अवशेष हैं और इसको प्रिजर्व करना तो हमारी ड्यूटी है, हमारा कर्तव्य है, जिससे कि हम जब इसके बारे में हम स्टडी करेंगे, इसके बारे में रिसर्च करेंगे तो हम अपने जो पूर्वजों के बारे में, उनके रहन सहन के बारे में और ज़्यादा जानकारी हमें मिल सकती है, ठीक है ना। क्यों मिलेगी, क्यों ये ज़रूरी है, इसके बारे में भी हम आगे चैप्टर में जानेंगे। As this was this was the first city to be discovered, और ये वन ऑफ द पहली सिटी थी जो कि डिस्कवर्ड हुई थी, ठीक है, खुदाई के दौरान। All other sites from where similar buildings and other things were found were described as Harappans. इसी साइट के आसपास जो भी चीज़ें डिस्कवर हुई, जो भी सिटी डिस्कवर हुई, जो भी सिमिलर बिल्डिंग्स डिस्कवर हुई, इन सभी बिल्डिंग्स को, इन सभी अवशेषों को या जो भी चीज़ें मिली यहाँ पे खुदाई के दौरान या और भी एक्सकवेशन के दौरान, तो इन सभी चीज़ों को इन, जो हमारे पुरातत्ववेत्ता, हमारे हिस्टोरियंस ने क्या नाम दिया भाई, they are called as Harappans, इन्हें हड़प्पन्स का नाम दिया गया। जब रिसर्च हुआ तो रिसर्च में ये पता चलता है these cities developed about 4700 years ago, करीब करीब आज से 4700 साल पहले की ये सिटीज़ है। सोच सकते हैं कि आज भाई 2020 चल रहा है, आज से आप 4700 साल पीछे चले जाएंगे तो इतनी पुरानी ये सिटीज़ हैं, तो कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण सी है ये सिटीज़। इनके जब इनके बारे में हम रिसर्च करेंगे तो कितनी सारी बातें हमें पता चलेगी ना।
इन सभी बिल्डिंग्स, इन सभी सिटीज़ के बारे में। तो चलिए आगे देखते हैं। अ, तो what was special about the cities. अच्छा, ये जो हम सिटीज़ के बारे में हम पढ़ रहे हैं, इन सिटीज़ के बारे में क्या स्पेशलिटी थी या क्या, अ, क्यों पढ़ रहे हैं, ये हम थोड़ा सा समझने का कोशिश करते हैं। देखिए, अ, तो what was special about these cities, ठीक है, many of these cities were divided into two और, अ, मोर पार्ट्स, ठीक है, इसमें से जो ज़्यादातर सिटीज़ थी ये दो या दो से ज़्यादा पार्ट्स में डिवाइडेड थी, ठीक है। अ, तो many of these cities were divided into two और more parts, usually the parts to the west was smaller but higher, ठीक है, ज़्यादातर जो वेस्ट की तरफ, वेस्ट मतलब, अ, आपका जो, अ, ऊपर की तरफ होता है नॉर्थ, नीचे की तरफ साउथ, और आपके राइट हैंड साइड जो हो गया वो क्या हो जाएगा ईस्ट, और आपके लेफ्ट हैंड में क्या हो जाएगा वेस्ट। तो वेस्ट साइड में क्या हो गया कि वो थोड़ा स्मॉलर होता था पर, अ, बट हायर, कभी-कभी वेस्ट की तरफ, अ, स्मॉलर होता था, वॉज स्मॉलर बट हायर, वो ऊंचा भी होता था, ठीक है। Archaeologist describe this was an citadel. Archaeologist ने इन सभी जो, अ, ऊंची जगह है या स्मॉलेस्ट जगह है, इन सभी को उन्होंने क्या नाम दिया, सिटेडल। सिटेडल एक्चुअली होता क्या है, जो जैसे कि आज के आपने किले देखे हैं ना, बहुत सारे कहीं पे विजिट किया होगा तो पुराने जो राजा महाराजाओं का किले होता था, अ, तो जो, जो भी है देखिए होगा ऊंची ऊंची दीवारें कर दी जाती थी, ठीक है। ऊंची दीवारें कर देने से क्या होगा, कोई भी, अ, आपके ऊपर अटैक नहीं कर सकेगा, आपके ऊपर अचानक से हमला नहीं कर सकेगा, तो they are called as citadels, इन्हें सिटेडल्स कहते थे। तो ये सिटेडल्स हुआ करती हैं, आर्कियोलॉजिस्ट का ये कहना था। Generally, generally the part to the east was larger. अच्छा, ईस्ट साइड में, ईस्ट कौन सा साइड हो गया, अ, आपका, अगर, अ, जो लेफ्ट हैंड साइड में अगर, अ, वेस्ट हो गया तो आपका जो राइट हैंड साइड हो गया वो ईस्ट हो गया, ठीक है। तो ईस्टर्न साइड जो था वो ज़्यादातर हमेशा क्या होता था, बड़ा होता था, पर वो थोड़ा सा नीचे, मतलब नीचे की तरफ होता था। This is called the lower town. अच्छा, जो ईस्टर्न साइड होता था, आपका जो राइट हैंड साइड होगा वो लोअर टाउन कहा जाता था, इसे नीचे का टाउन कहा जाता था, नीचे का शहर कहा जाता था। Very often walls of the, uh, baked bricks were build, uh, around each part, ठीक है। ज़्यादातर ये जो आसपास की दीवारें होती थी, इस, इसकी जो ब्रिक्स होती थी, अ, ये कैसे बनी होती थी, ये बर्न्ट ब्रिक, ये अच्छे प्रकार की बेक्ड ब्रिक, मतलब आज आप घर, अ, जो ब्रिक्स यूज़ करते हैं घर बनाने में, वो क्या होती है, बहुत ही अच्छे तरीके से पके हुए, बहुत ही शेप एंड साइज उसका मेंटेन रहता है ना, इस तरह की ब्रिक्स वहाँ भी यूज़ होती थी, उस समय भी यूज़ होती थी। The bricks were so, uh, well made that they have lasted of thousands of years ago, uh, thousands of years. मतलब कहने का मतलब ये है कि वो ब्रिक्स इतनी अच्छी है, इतने अच्छे से उसका मटेरियल बिल्ड है कि भाई आज भी देखिएगा वो बिल्डिंग्स इतनी पुरानी, आज से मान के चलिए तो 4700 साल पुरानी जो बिल्डिंग्स हैं उनकी जो ब्रिक्स हैं वो आज भी वैसे की वैसे ही हैं। तो कितने अच्छे तरीके से उसे बनाया गया होगा ये आप सोच सकते हैं, समझ सकते हैं भाई। हम्म। The bricks were laid in the interlocking patterns and that made the wall strong. अच्छा, ब्रिक्स को जो, अ, अ, मतलब सजाने का जो तरीका है वो बहुत ही, अ, अच्छे तरीके से इंटरलॉकिंग पोजीशन में, अ, अ, उसको, अ, एक के ऊपर एक रखा जाता है। इंटरलॉकिंग पोजीशन क्या होता था, आड़ा तिरछा करके रखा जाता था, जिससे कि ब्रिक्स लॉक हो जाए और वो चाहे कितनी भी बारिश हो, कितनी भी हवा चले क्यों ना, वो ब्रिक वॉल जो है हिलेगी नहीं, गिरेगी नहीं, ठीक है ना। इस तरह से इंटरलॉकिंग पैटर्न में उसे सजाया जाता था, जिससे कि बिल्डिंग जो है, अ, वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती थी। In some cities special buildings were constructed on the citadel, ठीक है। कुछ ऐसी भी सिटीज़, कुछ ऐसे भी शहर हैं जि-, जो कि जिनमें भी स्पेशल बिल्डिंग्स होती थी, जो जिसके आसपास की जो सिटाडेल है उसको कंस्ट्रक्ट किया जाता था। सिटाडेल मतलब कि मैंने बताया ना कि ऊंची ऊंची जो दीवारें हैं उसे वो कंस्ट्रक्ट किया करते थे। फॉर एग्जाम्पल इन मोहनजोदड़ो, जैसे कि मोहनजोदड़ो का आप जो साइट है वहाँ भी ऐसा देखेंगे जहाँ पे ऊँची ऊँची दीवारें कंस्ट्रक्ट की गई थी। A very special tank, a very special tank which, which archaeologist call the great bath, ठीक है। और यहीं पर आपको सबसे बहुत बड़ी जो है टैंक भी मिलेगी, ठीक है, जो कि शायद बाथिंग के लिए यूज़ होती होंगी। ओके, तो आगे चलते हैं, देखिए कहाँ गए भाई, हाँ, was built in this area, this was linked with bricks coated with plaster. अच्छा, ये जो, ये जो ग्रेट बाथ है, ये जो नहाने का जो जगह है, इसको इतनी अच्छे से, इतनी सुंदर से बनाया गया था कि यहाँ पे जो ब्रिक के द्वारा एक टब जैसा बनाया गया था, बहुत बड़ा टब, ठीक है। तो और इसको जो है प्लास्टरिंग किया गया था। आज आप घर में प्लास्टर किए करते हैं ना, आप घर बनाते हैं तो दीवारों में तो प्लास्टर चिपकाते हैं, तभी तो वो बहुत चिकना और प्लेन लगेगा और काफ़ी दिनों तक वो टिक जाएगा, स्ट्रॉन्ग भी हो जाएगा। तो इसी तरह के प्लास्टर्स भी लगाए जाते हैं, ठीक है, जिससे कि आपका जो, जो वॉल है वो स्ट्रांग हो जाए, ठीक है। This was lined with bricks coated with plaster and made water tight with the layer of natural tar, ठीक है। और इसमें क्या है, जिससे कि ये जो प्लास्टर किया जाता है, जिससे कि इसमें जो पानी है एकदम वाटर टाइट, मतलब कि यहाँ से पानी लीकेज का प्रॉब्लम कभी नहीं होगा, ठीक है। और इसमें एक नेचुरल जो तार होती है, तार मतलब जो नेचुरल जो आप देते हैं ना, रास्ता बनाते समय देखिएगा ब्लैक ब्लैक कलर का कोलतार यूज़ किया जाता है, जिससे कि जो रोड है काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाती है। इस तरह का नेचुरल तार का यूज़ किया जाता है। फिलहाल ये जो तार है वो तो केमिकल तार हैं, तो उस समय ये नेचुरल तार का यूज़ किया जाता था ताकि एकदम पानी लीकेज ना हो, ठीक है ना। There were steps leading down to it from two sides. अच्छा, इस ये जो बड़े से जो बात है, ग्रेट बात जो है, इसमें जाने के लिए स्टेप्स बनाई हुई थी। स्टेप्स मतलब सीढ़ियाँ बनाई हुई थी दोनों तरफ से, आ, मतलब दो सीढ़ियाँ बनाई हुई थी जिससे कि आप ये जो ग्रेट बाथ में उतर सकते हैं और इससे चढ़ सकते हैं, ठीक है। While there were rooms on all side, और इसी के साथ साथ जो है इसके आसपास, ये जो ग्रेट बाथ के आसपास बहुत सारे कमरे, बहुत सारे रूम्स भी बनाए जाते थे। Water was probably brought in from a well. अच्छा, ये जो ग्रेट बाथ है इसमें जो पानी है वो कहाँ से लाया जाता होगा? जो बड़ा वेल है, वेल मतलब जो कुआँ है, वहाँ से शायद पानी लाया जाता होगा, ठीक है। And drained out after use, और इस पानी को यूज़ करने के बाद इसको पानी को ड्रेन आउट कर दिया जाता है। ड्रेन आउट मीन्स इसको फिर आप एक बार यूज़ कर लिया फिर दोबारा यूज़ करना नहीं है, इसको आप इसको यूज़ करने लायक, क्योंकि वो तो गंदा हो जाएगा ना, तो उस पानी को आपको निकाल भी देना, गंदे पानी को। तो वहाँ से इतना अच्छा ड्रेनेज होता था कि भाई ये जो पानी है, जो यूज्ड पानी है, उसको आप बाद में निकाल भी दो, ठीक है। Perhaps important people took a dip in this tank on a special occasions, ठीक है। अच्छा, ये जो शहर के जो इंपॉर्टेंट लोग होंगे, जैसे कि किंग, क्वीन और भी बहुत जो इंपॉर्टेंट गणमान्य लोग होंगे, वो कुछ स्पेशल ओकेजन, स्पेशल होता है ना, पूजा, तीज, त्यौहार, इन सभी ओकेशंस में शायद यहाँ पे नहाने आते होंगे या यहाँ पे वो स्नान करने आते होंगे, ठीक है ना। तो देखिए अच्छा यहाँ पे एक मैप भी दिया हुआ है, इस मैप को आप देख लीजिए। तो ये आज जो हमारा है ये गुजरात है, जो आज का गुजरात है, और जो हमारी जो इंपॉर्टेंट पांच नदियां हैं, ठीक है, जो आपके पंजाब से होके गुजरती हैं, झेलम, चेनाब, रावी, ठीक है, और भी कौन कौन से पांच रिवर्स है, वो सारी रिवर्स यहाँ पे नाम दी गई हैं। और जो आज का जो पाकिस्तान है वहाँ पे देखिए तो वो एरिया के ऊपर देखिए मोहनजोदड़ो है, या सत सुतका गोर है, या चानूदारो है, जो चानूदारो आज हमारा जो गुजरात का जो एरिया है वहाँ पे चानूदारो है, धोलावीरा है, सुतका सुतका टोडा है, या लोथल है, ठीक है।
और जो पंजाब का एरिया है यहाँ पे देखिए, अ, ये हड़प्पा का साइट है, राखीगढ़ी है, कालीबंगन है और कार्निवाल है। तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, इनको आप देख लीजिएगा। बहुत बार मैप पॉइंटिंग के समय आपके जो एग्जाम्स में मैप पॉइंटिंग आती है ना, उन सभी के समय ये पूछी जाती है कि भाई ये वाली जो हड़प्पा की साइट है वो कहाँ पे है, या फिर ये वाली, अ, जो साइट है वो मैप में अपॉइंट करके दिखाइए। तो ये सारी जो मैप है वो आप थोड़ा सा अच्छे से स्टडी कर लेना। ओके, तो other cities such as Kalibangan and Lothal, uh, had fire altars, ठीक है, where sacrifices may, may have been performed and some cities like Mohenjodaro, Harappa and Lothal had elaborate store houses. कहने की मतलब यह है कि हमने का, अ, कालीबंगन जो साइट देखा, देखिए कालीबंगन साइट कहाँ पे है, आपने याद है? अभी तो थोड़ी देर पहले देखा, ये जो हमारा पंजाब का जो एरिया है ना, क-, पंजाब के एरिया में कालीबंगन है, लोथल है यहीं पर, ठीक है। तो ये सारी जो, अ, साइट्स हैं, इन सभी साइट्स के आसपास क्या है, फायर अल्टर्स मिले। फायर अल्टर्स मतलब क्या होता है, चूल्हा जो होता है ना, जहाँ पे हम खानी, खाना पकाते हैं, ये फायर अल्टर्स मिले। और साथ ही साथ यहाँ पे जो एनिमल्स के सेक्रीफाइस होता है, मतलब बलि जो होती है, बलि प्रथा शायद वो भी होती होंगी, तो उसके भी एविडेंसेस मिले हैं। और, और भी इंपॉर्टेंट सिटीज़ जैसे कि मोहनजोदड़ो, हड़प्पा एंड लो, लोथल का जो साइट है, ठीक है, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, लोथल का साइट कहाँ पे है भाई, जो हमारा गुजरात है, जस्ट लाइक उसके ऊपर की, अ, तरफ देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे भी बहुत सारे और स्टोरी हाउसेस, स्टोर हाउसेस होता है। स्टोर हाउसेस मतलब क्या होता है, जहाँ पे चीज़ें इकट्ठा करके जमा करके रखते हैं ना, वो सारे हाउसेस मिले भी हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, देखिए नेक्स्ट पेजेस में चलते हैं। देखिए ये हमारा ग्रेट बाथ का, अ, इमेज है, इसको अच्छे से देखिए तो कैसी इमेज है। यहाँ पे ये जो आपका जो मिडिल वाला पोर्शन है वो थोड़ा सा नीचे है ना, यहाँ पे पानी इकट्ठा करके रखा जाता होगा। और दोनों तरफ से देखिए, अ, अ, आपके, अ, नॉर्थ की तरफ से भी और आपके साउथ की तरफ से देखिए दो बड़े बड़े सीढ़ियाँ हैं जो कि ग्रेट बाथ तक ले जाती है। शायद इसी सीढ़ी से, अ, ये ग्रेट बाथ तक जाते होंगे और इसी सीढ़ी से वो नहा के या अपने आप को स्नान करके वो सीढ़ी से ऊपर चढ़ के आते होंगे, ठीक है। तो कितना सुंदर सा बनाया हुआ इमेज है ना, ठीक है। आगे चलते हैं, देखिए, अ, ठीक है, हाउसेज, ड्रेन्स एंड स्ट्रीट, ठीक है। हाउसेज, ड्रेन्स जैसे मतलब यहाँ पे जो सिटीज़ हैं, सिटीज़ में जो हाउसेस हैं वो कैसे होते होंगे, यहाँ पे जो ड्रेन्स मतलब जो नाले हैं ना वो कैसे होते होंगे, और यहाँ की जो स्ट्रीट्स है, स्ट्रीट मीन्स जो रास्ते हैं वो कैसे होते होंगे, तो उसके बारे में भी आप जानकारी लेंगे। थोड़ा सा ये लेंथी चैप्टर होगा तो पेशेंस रखिए, ठीक है ना, थोड़ा सा हम धीरे धीरे पढ़ेंगे ताकि आप लोगों को समझ में आए, ठीक है। Generally houses were either one और टू स्टोरीज हाई, ठीक है। ज़्यादातर यहाँ जो घर है, यहाँ पे जो, अ, घर बनाए गए होंगे वो दो स्टोरी का होता होगा, दो स्टोरी मतलब दो माले का, ठीक है, दो माले का है, with rooms build around courtyard, ठीक है। बीच में चबूतरा होता होगा, कोर्टयार्ड मीन्स चबूतरा, जहाँ पे सब लोग बैठ के बातें करते होंगे। बीच में चबूतरा होता होगा जहाँ पे लोग, अ, बरामदा जिसको बोलते हैं, बरामदे में बैठ के बात करते होंगे, और आसपास जो है, अ, काफ़ी सारे कमरे होते होंगे। Most houses had a separate bathing area, और ज़्यादातर घरों में जो बाथिंग एरिया है, जहाँ पे नहाने अपने आप को साफ करने का जो एरिया है वो सेपरेट रखा जाता था, ठीक है। And some had wells to supply water, और कुछ घरों में जो है वाटर सप्लाई के लिए वेल्स को भी कंस्ट्रक्ट किया गया। वेल्स मीन्स, अ, जो कुएँ होते हैं जहाँ से पानी लाया जाता है, उनको भी कंस्ट्रक्ट करा गया था, ठीक है। आगे चलते हैं, देखिए many of these cities had covered drains, ज़्यादातर जो सिटीज़ है उसमें जो ड्रेन्स है, नाले जो हैं, उसको पूरी तरह से कवर कर दिया गया था, कवर कर दिया गया था इन द सेंस उसको, जैसे कि आज के जो नाले होते हैं उसके ऊपर स्लैब्स होते हैं ना, जिससे कि ड्रेनेज जो है वो पूरी तरह से कवर है और इससे जो गंदा पानी है वो बाहर ना आ जाए।
तो इसी तरह से उस समय के इंजीनियर्स ने, उस समय के जो कंस्ट्रक्टर्स ने इसको ड्रेन को कंस्ट्रक्ट किया था ताकि इससे जो गंदा पानी है वो बाहर ना आ जाए। Notice how carefully these were laid out in a straight line. और ये जो नाले हैं इनको इतनी ही प्रिसिशन से, इतनी ही अच्छे तरीके से बनाया गया था क्योंकि ये एक ही लाइन में चलते चलती थी, मतलब कि बहुत ही अच्छे तरीके से बनाया गया था, थोड़ा सा भी आड़ा तिरछा नहीं था, ठीक है। Although you cannot see it, each drains had a gentle slope so that water could flow through it. ज़्यादातर जो ड्रेन्स है उनको इतने अच्छे तरीके से और इतनी बारीकी से बनाया गया था कि आप उसको फिलहाल देख तो नहीं सकते क्योंकि वो अंडरग्राउंड बने थे, ठीक है, तो उसको देखा तो नहीं जा सकता था। और उसमें जो है एक बहुत ही अच्छा स्लोप मेंटेन किया गया था। स्लोप मीन्स एक तरफ ऊंचा दूसरी तरफ नीचा, ताकि ऊंचे से नीचे की तरफ जो गंदा पानी है वो जाता चले जाए, ठीक है ना, और निकल जाए पानी जो गंदा पानी है। ऑल, ठीक है। Very often drains in houses were connected to those on the street and the smaller drains lead to bigger ones. अच्छा, ज़्यादातर जो ड्रेन्स है, जो ब-, ब-, छोटे ड्रेन्स है वो बड़े ड्रेन से कनेक्ट होती थी, जिससे कि घर का जो गंदा पानी है वो बड़े ड्रेन तक चले जाए और बड़े ड्रेन से और बड़े ड्रेन तक चले जाए, ठीक है। जो स्ट्रीट में जो ड्रेन आता है ना, रास्ते में जो ड्रेन होता है उस तक कनेक्टेड किया हुआ था ताकि सारा जो गंदा पानी है वो एक जगह जाके इकट्ठा हो। As the drain were covered, inspection holes were provided at intervals to clean them. ठीक है, अच्छा मान लीजिए सारे ड्रेन्स को क्लीन कर दिया गया, पर वाटर लॉगिंग की प्रॉब्लम तो होगी। वाटर लॉगिंग मीन्स अगर पानी कहीं जाम हो गया, गंदगी कहीं जाम हो गई, तो ऐसे में क्या होगा, गंदा पानी वहीं से निकलने लगेगा ना, या ड्रेन जो है ब्रस्ट कर जाएगा। तो कुछ कुछ दूरी में ड्रेन को चेकिंग करने के लिए होल्स बनाया गया था, जैसे मैन होल होता है ना, रास्ते के बीच बीच में या ड्रेन के बीच बीच में मैन होल बनाया जाता है, जैसे कि अगर, अ, ड्रेन में कोई प्रॉब्लम हो जाए, नाले में कुछ प्रॉब्लम हो जाए, तो उसको उस मैन होल को खोलकर ही उसका इंस्पेक्शन कर सकते हैं, उसको साफ सफाई कर सकते हैं। इसी तरह से हमारे जो पूर्वज है, हमारे एंसेस्टर्स ने, अ, इन, अ, ड्रेन्स को इतनी प्रिसीजन से, इतने अच्छे तरीके से बनाया था ताकि इसको, अ, आसानी से हम समय समय में खोल के इसको चेक कर सकें, ठीक है, क्लीन कर सकें। All trees, houses, drains and streets were probably planned and built at a same time. ज़्यादातर जो, अ, हाउसेज है, हाउसेज मतलब घर जो है, ज़्यादातर जो ड्रेन्स है, नाले जो है और स्ट्रीट्स जो रास्ते हैं, वो सारे एक ही समय में एक ही साथ बनाए गए होंगे ताकि सबको प्लानिंग के जरिए बना सके और उसको अच्छे तरीके से बना सके ताकि कोई गड़बड़ ना हो, ठीक है। सभी को पूरे अच्छे तरीके से, पूरे प्रिसिशन से बनाया गया था, ठीक है। Okay, life in the city, ठीक है, शहरों में जो लाइफ है, शहरों में जो जीवन यापन है लोगों का, वो कैसा था, किस तरीके से वो जीवन यापन करते थे, वो देखते हैं। A Harappan city was a very busy place. Harappa की जो सिटी थी वो बहुत ही बिजी जगह थी, यहाँ पे बहुत लोग बिजी रहते थे। There were people who plan the construction of special buildings in the city. यहाँ पे जो लोग थे वो हमेशा कुछ ना कुछ स्पेशल बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट किया करते थे, हमेशा बिजी रहते थे, ठीक है। They, these were probably the rulers. अच्छा, ज़्यादातर ये जो लोग होते होंगे, हम एग्जैक्टली तो नहीं कर सकते, पर ये रूलर्स होते होंगे, क्योंकि रूलर्स के पास ही इतना पावर है ना कि भाई वो कुछ ना कुछ कंस्ट्रक्शन करते रहे, कुछ ना कुछ प्लानिंग करते रहे। It is likely that the ruler sent peoples to distant, uh, lands to get metals, precious stones and other things that they wanted. अच्छा, ये जो, uh, रूलर्स हैं ये हमेशा लोगों को एक जगह से दूसरे जगह बहुत दूर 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 दराज के जगहों में भेजा करते होंगे, जिससे कि वहाँ से वो अच्छी अच्छी स्टोन्स, अच्छे अच्छे मेटल्स लेके आके इन सभी कंस्ट्रक्शंस को कर सकें, ठीक है। They may have kept the most valuable object such as ornaments और गोल्ड एंड सिल्वर और ब्यूटीफुल बेड्स फॉर देमसेल्फ। अच्छा, ये जो रूलर्स हैं अपने लिए जो सबसे वैल्यूबल, सबसे अच्छी जो चीज़ें हैं वो खुद के लिए रख लेते होंगे, जैसे कि ऑर्नामेंट्स होंगे, ऑर्नामेंट्स मीन्स गहने जो होंगे, गोल्ड सिल्वर के गहने अपने लिए रख लेते होंगे, और बाकी चीज़ों से वो कंस्ट्रक्शन करवाते होंगे, जैसे ब-, बाकी धन संपत्ति जो होती होगी उसे वो कंस्ट्रक्शन करवाते होंगे, जो महंगी महंगी अच्छी जो चीज़ें हैं वो खुद के लिए रखते हैं, बाकी चीज़ों से वो कंस्ट्रक्शन करवाते होंगे।
And these were scribes, ठीक है, और ये सारी चीज़ें स्क्राइब्स में भी लिखी गई हैं। स्क्राइब्स मीन्स क्या, जो चीज़ें राइटिंग की गई है कि बहुत सारे पत्थरों में वो खुदाई करके लिखवा देते थे कि भाई हमने ये किया, हमने ऐसी प्लानिंग बनाई, ठीक है, वो अपनी जो भी चीज़ें होते थे स्क्राइब्स में लिख के रखते थे, मतलब पत्थरों में खुदवा के रखते थे। Who help prepare the seals and perhaps wrote on other material that have not survive, ठीक है, बहुत सारी चीज़ों में सील्स में, सील्स मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें ना जिसमें हम लिख सकते हैं, जिसको जिसको पढ़कर आज हमें उसके बारे में बहुत सारी जानकारी मिलती है, ठीक है। ठीक है, ऊपर में एक पिक्चर जो है वो देखिए मोहनजोदड़ो की एक क्या है, ड्रेन की पिक्चर है, जो नालियों की पिक्चर है, और जो नीचे जो है एक वेल की पिक्चर है, वेल मीन्स जो नाला होता है उसकी पिक्चर है, सॉरी,
Your phone's in flight mode, so I can't help you.
ठीक है, तो ऐसी है, तो एक वेल की पिक्चर है और दूसरी आपकी मोहनजोदड़ो की पिक्चर, हाँ एक वेल की पिक्चर है और दूसरी मोहनजोदड़ो की पिक्चर है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, ये कुछ और पिक्चर्स हैं जो स्क्राइब्स मैंने कहा था ना, वो स्क्राइब्स देखिए यहाँ पे कुछ जो चीज़ें हैं वो लिखी गई हैं, इसके साथ साथ कुछ पिक्चर्स भी हैं, और जो लेफ्ट हैंड साइड में है वो टेराकोटा टॉयज हैं एक्चुअली, ठीक है, they are terracotta toys, okay. तो हम आगे चलते हैं, देखिए a new craft in the city, ठीक है, नई तरह की जो क्राफ्ट्स है, क्राफ्ट मीन्स वो सारी चीज़ें जो कि हाथ से बनाई जाती हैं, चाहे वो नक्काशी हो चाहे वो खिलौने हो, वो सारी जो चीज़ें क्या है क्राफ्ट्स इसको कहेंगे, ठीक है। Let us look at some of the objects that were made and found in Harappan cities, ठीक है, तो ऐसी कुछ चीज़ें हम देखते हैं जो कि हड़प्पन सिटी में पाई गई हैं खुदाई के दौरान। Most of the things that have been found by the archaeologist are made of stones. ज़्यादातर जो चीज़ें आज हम हड़प्पन सिटीज़ से जो फाइंड आउट जो भी चीज़ें हमें मिली हैं वो कैसी चीज़ें हैं भाई, ज़्यादातर जो चीज़ें हैं वो स्टोन से बनी हुई चीज़ें हैं। स्टोन है तो तभी तो वो स्ट्रॉन्ग है भाई, आज तक सर्वाइव कर गया है। शेल एंड मेटल्स, ठीक है, शेल की बनी हुई चीज़ें हैं या मेटल की बनी हुई है। शेल मतलब तो जानते हैं ना, शीपी जो होती हैं जो समुद्र से बनती है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है एक्चुअली, ठीक है। इंक्लूडिंग जो मेटल्स हैं जो पाई गई हैं वो किसकी है भाई, कॉपर, ब्रॉन्ज, गोल्ड, सिल्वर, ठीक है, ये सारे मेटल्स भी पाए गए हैं। Copper and bronze were use to making tools, copper और ब्रॉन्ज का यूज जो है टूल्स के रूप में यूज होता होगा। और ऑर्नामेंट्स एंड वेजल्स, वेजल्स, इसके अलावा ऑर्नामेंट्स, ऑर्नामेंट्स मतलब गहने, और वेजल्स, वेजल्स मीन्स जो घड़े वड़े जो चीज़ें होती होंगी वो सारी चीज़ें भी पाई गई हैं। Gold and silvers were use to make ornaments and vessels, ठीक है, गोल्ड और सिल्वर का जो यूज़ है वो वेजल्स के लिए भी यूज़ होता होगा या ऑर्नामेंट बनाने के लिए भी यूज़ होता होगा, मीन्स गहने या जो घड़े या बाकी सारी चीज़ें हैं उनको बनाने के लिए यूज़ होता होगा। देखिए यहाँ पे कुछ सैंपल भी दिया हुआ है कुछ ऑर्नामेंट्स का, ठीक है ना। Perhaps the most, perhaps perhaps the most striking finds are those of the beds, weights and blades. इसमें से जो ज़्यादातर चीज़ें जो स्ट्राइकिंग है, स्ट्राइकिंग में जो सबसे इंपॉर्टेंट या सबसे uh, जो अट्रैक्टिव चीज़ें हैं वो क्या है, बेड्स। बेड्स मीन्स जो जो सोने के लिए जो हम बेड यूज़ करते हैं ना वो बेड, या वेट, वेट मतलब जो वज़न के लिए हम यूज़ करते हैं, या ब्लेड जो हम काटने वाटने के लिए यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें भी मिली हैं हड़प्पा के साइड से। The Harappans also made seals out of the stone, ठीक है। अच्छा, बहुत सारी ऐसी भी फाइंडिंग्स मिली है जिसमें कि हड़प्पा के सील्स मिले। सील्स मीन्स कोई तमका जो होते हैं ना कॉइन्स टाइप के, ठीक है, जिस जो कि उनका सिंबल होता होगा, तो ये सारी चीज़ें भी मिली हैं।
They these are generally rectangular. ये सारी जो चीज़ें हैं वो कैसी होती थी, रेक्टेंगुलर शेप में। सी इलस्ट्रेशन आप पेज 35 में इसके बारे में और जानकारी ले सकते हैं, ठीक है, वो हम देख लेंगे फिर से। And usually have a animal carved on them. और ये जो है इसमें एनिमल की कार्विंग हुआ करती थी। एनिमल की कार्विंग मीन्स एनिमल्स इसमें बनाए जाते, चित्र बनाए हुए रहते थे। हमने देखा ना थोड़ी देर पहले जो ऊपर वाले चित्र में दिया हुआ था। The Harappans also made pots with beautiful black design, ठीक है। हड़प्पन्स जो है बहुत ही सुंदर सुंदर ब्लैक डिजाइन के पॉट्स भी बनाए, बनाते थे, ठीक है, बहुत सुंदर पॉट्स, जो कि पेज नंबर 6 में आपने देखा था ना बहुत फर्स्ट चैप्टर में, आप वो देख लेना, ठीक है। Cotton and cotton was probably grown at Mehrgarh about from about 7000 years ago. Mehrgarh हमने जो साइट देखा था ना, जो मैप में हमने जो साइट देखा था, तो मेहरगढ़ में करीब करीब आज से 7000 साल पहले, 7000 साल पहले क्या ग्रो किया गया था, कॉटन। कॉटन मीन्स कपास, कपास को ग्रो किया गया था, वहाँ पे उगाया गया था, ठीक है। Actual pieces of the cloth were found attached to the lid of a silver vase and some copper objects at the Mohenjodaro. कहने की मतलब यह है कि भाई यहाँ पे बहुत सारे क्लोथ के अटैच्ड पीसेस मिले हैं या सिल्वर वेज के आसपास पीसेस मिले हैं। Some copper objects at the, और मोहनजोदड़ो के आसपास के साइट में कॉपर के ऑब्जेक्ट्स भी मिले हैं। किनको मिले हैं भाई? आर्कियोलॉजिस्ट को मिले हैं, हमारे जो पुरातत्ववेत्ता हैं उनको मिले हैं। Archaeologist have also found spindle holes. इसके अलावा भी स्पिंडल होल्स भी पाए गए हैं। स्पिंडल होल्स क्या है भाई, ये देखेंगे हम जल्दी, ठीक है। ये देखिए एक छोटी सी क्या है भाई, ये फेंस है, अनलाइक स्टोन और शेल, ये सेल है एक्चुअली। शेल क्या होता है, that are found naturally, fence is a material that is artificially produced. अच्छा, फेंस जो है ये इसको खुद लोग बनाए करते होंगे। A gum was use to shape sand और powdered quartz into, into an object, ठीक है। इसमें सैंड और जो गम का यूज़ करके इसको बनाते होंगे, इस ऑब्जेक्ट को बनाते होंगे। The object were then glazed resulting in a shiny glassy surface. अच्छा, इसको फिर ग्लेज भी करा जाता होगा, किसी ना किसी चीज़ से घिस कर इसको इतना चिकना कर देते थे ताकि इसका एक अच्छा सुंदर सा शेप आ जाए, ठीक है। The colour of the glaze were usually blue और सी ग्रीन। इसका जो कलर होता है ये ज़्यादातर किस कलर का होता है, ज़्यादातर ब्लू कलर का होता है या ग्रीन कलर का होता है, ठीक है। Fines was use to make beds, bangles, earrings and tiny vessels, ठीक है। ये जो फेंस का यूज़ होता है एक्चुअली ये किस चीज़ में प्रयोग होता है, यूज़ होता है भाई, बेड्स बनाने में यूज़ होता है। बेड्स मीन्स जो बिस्तर है, ठीक है, बिस्तर नहीं एक्चुअली बोलेंगे जिसमें सोते हैं, ठीक है। बैंगल्स, बैंगल्स मीन्स जो कंगन होते हैं ना, उनको बनाने में भी यूज़ होता है। इसके अलावा जो महिलाएँ कानों में ईयरिंग्स पहनती हैं उनको बनाने में, या छोटी छोटी जो टाइनी वेजल्स हैं, छोटी छोटी जो घड़े हैं जिसको यूज़ अलग अलग कामों में यूज़ किया जाता है, वो सारी चीज़ों को भी बनाने में यूज़ होता है फाइंस का। Made of terracotta and fines. अच्छा, ये जो टेराकोटा हमने जो छोटे छोटे जो खिलौने देखे ना, वो टेराकोटा है, ठीक है, के खिलौने हैं, और ये भी फाइंस से भी यूज़ करके बनाते हैं। These were use to spin thread, ठीक है, थ्रेड को स्पिन करने के लिए भी इनका यूज़ किया जाता था, प्रयोग किया जाता था। Many of the things that were produced were probably the work of specialist. अच्छा, यहाँ पे जो भी चीज़ें आपने देखी हैं वो ज़्यादातर जो चीज़ें हैं वो किनके द्वारा बनाई गई होंगी, शायद स्पेशलिस्ट के द्वारा, ठीक है, जो अच्छे इसके जानकार हुआ करते होंगे उनके द्वारा ये सारी चीज़ें बनाई गई होंगी। A specialist is a person who is trained to do only the kind of work, for example cutting stone, और पॉलिशिंग हेड्स और का, कार्विंग सील्स, ठीक है। इसके अलावा जो स्पेशलिस्ट वो सारे लोग होते होंगे जिनको कि स्पेशली ट्रेन किया जाता होगा ये सारे काम को करने के लिए, ये खिलौने बनाने के लिए या ऑर्नामेंट्स बनाने के लिए, ये सारे काम करने के लिए इनको ट्रेन किया जाता होगा। तो जैसे कि मान लीजिए एक जो कारपेंटर है या जो एक जो, जो बढ़ई है या जो कुम्हार है, कुम्हार मीन्स जो पॉटरी वॉटरी बनाता है ना, उसे कुम्हार कहते हैं। इ-, इनके, इनके द्वारा जो चीज़ें बनाई जाती होगी और हम अगर कारपेंट्री करेंगे या हम लकड़ी का काम करेंगे उसमें तो अंतर होगा ना, वो बहुत ही माप के, बहुत ही उस काम में पारंगत होगा, बहुत अच्छे तरीके से बना पाएगा कोई भी काम को या कोई भी प्रोडक्ट को, लेकिन उतनी बेटर वे से हम तो नहीं कर सकेंगे, है ना, जस्ट लाइक दैट। तो, uh, they are skilled labourers, okay. Uh, तो वो जो अपना काम है बहुत ही अच्छे तरीके से करते होंगे, ठीक है, केयरफुली, ठीक है। uh, जो कि look at the illustration in page 36, 36 page 36 में आप एक छोटी सी कार्विंग आपने देखा था ना, इससे पहले हमने एक छोटी सी सील देखी थी, ठीक है। See how well the face is carved, इसमें जो फेस है, ये जो खिलौने का जो फेस है कितने अच्छे तरीके से बनाया गया है, and how carefully the beard is shown, और इसकी जो बियर्ड है, इसकी जो दाढ़ी है, इसको कितने अच्छे तरीके से, अ, दिखाया गया है। This must have been, have been the work of expert craft person. अच्छा, ये जो है किसी अच्छे क्राफ्ट पर्सन के द्वारा, अ, या उ-, उसने ही बनाया होगा, ठीक है। दिस मस्ट बी एन, अच्छा, not everybody could have been a specialist. क्या हर कोई स्पेशलिस्ट हो सकता है? पर ऐ-, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि हर कोई क्राफ्ट पर्सन हो जाए या हर कोई स्पेशलिस्ट हो जाए, नहीं, ठीक है। We do not know whether only men were specialist और ओनली वुमेन वर स्पेशलिस्ट। अच्छा, इसके बारे में भी हमारे जो आर्कियोलॉजिस्ट है वो पूरी पूरी जो है सटीक जानकारी नहीं दे सकते हैं कि ये जो काम है, ये जो, अ, क्राफ्ट का, का जो काम है वो सारे के सारे काम मैन किया करते होंगे, वही स्पेशलिस्ट हैं या वुमेन भी स्पेशलिस्ट हुआ करती होंगे। इसके बारे में कोई एग्जैक्ट जानकारी हमारे पास फिलहाल अभी उपलब्ध नहीं है। जैसे जैसे शायद रिसर्च या हिस्टोरियंस हमारे इसके बारे में रिसर्च करेंगे, धीरे धीरे हमें पता चलेगी भाई, हम्म, ठीक है। Perhaps some womens and men may have been specialist. हो सकता है कि कुछ जो वुमेन्स हो या कुछ जो मैन हो वो ही स्पेशलिस्ट हो, वो ही इस तरह का काम करते हो, ठीक है। In search of raw material. अच्छा, रॉ, अच्छा ये सारी चीज़ें बनाने के लिए क्या क्या ज़रूरी है? बहुत सारी चीज़ें भाई, लकड़ियाँ चाहिए या क्वार्ट्ज चाहिए या पत्थर चाहिए या और भी बहुत सारी चीज़ें चाहिए ना रॉ मटेरियल इन सभी चीज़ों को बनाने के लिए। तो इन सभी चीज़ों को बनाने के लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरत होंगी वो थोड़ा हम देख लेते हैं। अच्छा, आपको, आप लोगों का अगर वॉल्यूम सही लग रहा है तो आप बता देना, अगर वॉल्यूम अगर लो लगता है तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताना कि सर वॉल्यूम कम लग रहा है तो हम वॉल्यूम बढ़ा दिया करेंगे, ओके, परेशानी ना हो, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अ, हाँ, raw material are substance that are either found naturally such as wood और ओर्स और मेटल, ठीक है। रॉ मटेरियल वो सारी चीज़ों को कहते हैं जो हम नेचुरली हम मिल जाता है ना आसपास, जैसे कि आप जहाँ घर, आपका जहाँ घर होगा उसके आसपास कुछ वुड या लकड़ियाँ या कुछ ओर्स या मेटल्स या कुछ भी चीज़ें मिल जाएंगी ना, वो सारी चीज़ें क्या है, रॉ मटेरियल कहते हैं उनको। और प्रोड्यूस बाय फार्मर्स और हर्डर्स, या फार्मर्स और जो हर्डर्स, हर्डर्स कौन होते थे भाई, वो सारे लोग जो कि जानवरों को पालते हैं, ठीक है, उन, वो, वो इसको ग्रो करते होंगे या वो इसे, अ, संभालते होंगे, ठीक है। These are then process to produce finish goods. अच्छा, इन्हीं सभी चीज़ों का यूज़ करके हम फिनिश गुड में इसको तैयार करते हैं। जैसे कि अगर आप एक एग्जांपल के तौर पे समझे तो सपोज जो, जैसे कि आप गाय से या भैंस से आपको दूध मिलता है ना, तो दूध जो हुआ वो एक तरह का रॉ मटेरियल हुआ, और उसी दूध से आप क्या बना सकते हैं, लस्सी बना सकते हैं, उसी दूध से आप दही बना सकते हैं, उसी सेम दूध से आप, आ, कस्टर्ड भी बना सकते हैं, फ्रूट कस्टर्ड होता है ना, बहुत लोगों को पसंद भी है, बहुत सारी खीर भी बना सकते हैं। तो जो दूध से जो बाकी सारी चीज़ें बन गई, फिनिश्ड प्रोडक्ट बनेगी, फिनिश्ड गुड बन गई, उसे हम क्या कहेंगे, वो हमारी बाद की चीज़ हुई। लेकिन जो हमारा जो दूध नेचुरली अवेलेबल हुआ एनिमल से, वो सारी हमारी क्या होगी, रॉ मटेरियल होगी, रॉ गुड्स हो गई, ठीक है। एक छोटा सा एग्जाम्पल से मैंने आपको समझाया ताकि आप समझ जाएं। For example, cotton produced by farmer is raw material that may be processed to make clothes. हाँ, यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिया हुआ है भाई, जो कॉटन हमारे फार्मर्स, हमारे किसान भाई बंधु उगाते हैं, वो कॉटन क्या हुआ, रॉ मटेरियल हुआ, और इसी कॉटन को यूज़ करके हम कपड़े बनाते हैं, तो क्लोथ जो हो गया हमारा फिनिश गुड हो गया या फिनिश प्रोडक्ट हो गया। ओके, समझ में आ गया होगा। While some of the raw material that the Harappans used were available locally. अच्छा, ये भी धारणा है, ये भी मानना है हिस्टोरियंस का, हमारे इतिहासकार का, कि जो भी हड़प्पा जो है, हड़प्पा के जो लोग हैं वो ज़्यादातर जो रॉ मटेरियल्स यूज़ करते होंगे, ठीक है, वो कैसे रॉ मटेरियल्स यूज़ करते होंगे, कैसी चीज़ें यूज़ करते होंगे, वही सारी चीज़ें यूज़ करते होंगे जो उनके आसपास उन्हें मौजूद मिलती होंगी, ठीक है। ये मानना है ज़्यादातर हिस्टोरियंस का, एक्सपर्ट्स का। Many items such as copper, tin, gold, silver and precious stones had to be brought from distant place. यहाँ ऐसा भी मानना है हमारे हिस्टोरियंस का, आर्कियोलॉजिस्ट का, कि हमारे जो पूर्वज हैं, हमारे जो हड़प्पा हड़प्पा के सभ्यता के जो लोग हैं, वो बहुत सारी जो वैल्यूएबल आइटम्स हैं, बहुत सारी जो कीमती चीज़ें हैं, जैसे कि गोल्ड, सिल्वर और प्रीसियस स्टोन, गोल्ड मीन्स जो सोने हैं या चांदी है या बहुत सारे महंगे स्टोन्स हैं, उनको बहुत दूर से शायद लाकर वो यहाँ पे इनको फिनिश गुड में, अच्छी अच्छी चीज़ों में, गहनों में या बदल देते होंगे या अच्छे स्टोन्स में बदल देते होंगे नक्काशी करके। ये भी हो सकता है, इसकी कोई एग्जैक्ट जानकारी फिलहाल हमारे पास अवेलेबल है नहीं। The Harappans probably got copper from present day Rajasthan. आज की जो राजस्थान है, राजस्थान में आप जाओगे तो कॉपर की बहुत ज़्यादा एक्सकवेशन होती है, मतलब वो कॉपर वहाँ पे बहुत ज़्यादा माइनिंग होती है। तो ये भी मानना है हिस्टोरियंस का, आर्कियोलॉजिस्ट का, कि राजस्थान के एरिया से कॉपर्स लेके जाए जाते होंगे Harappans, and even from Oman in the West Asia. और शायद ओमान से भी वो लेके आया करते होंगे। ओमान कहाँ है भाई? आप वेस्ट एशिया में अफगानिस्तान के ऊपर चले जाओगे, सॉरी अफगानिस्तान नहीं, आपका जो अरबियन कंट्रीज है वहाँ पे आपको ओमान मिलेगा, ठीक है ना। तो आप देख लेना, जो आपके जो एटलस होता है वहाँ पे आप देख लेना, ठीक है। West Asia, tin which was mixed with copper to produce bronze may have been brought from present day Afghanistan and Iran. अच्छा, टिन का यूज़ होता है ब्रॉन्ज, टिन का यूज़ होता है किसमें? टिन को कॉपर के साथ मिक्स किया जाता है, और टिन और कॉपर को जब आप मिक्स करोगे प्रॉपर प्रोपोर्शन में, मतलब कि अलग अलग मात्रा में, एक सटीक मात्रा में आप जब मिक्स करोगे टिन और कॉपर को, तो आपको एक नया जो प्रोडक्ट मिलेगा, नया जो मेटल मिलेगा, वो क्या मिलेगा भाई? ब्रॉन्ज मिलेगा, ठीक है। इस इस ये जो टिन है इसको कहाँ से लाया जाता होगा? शायद आज का जो अफगानिस्तान है, आज का जो ईरान है, अफगानिस्तान के जस्ट ऊपर में ही आपका ईरान मिल जाएगा, ठीक है। आप देख लेना, तो आज का अफगानिस्तान या ईरान से शायद टिन को लाया जाता होगा। Gold could have come all way from the present day Karnataka, Karnataka, ठीक है। आज का जो हमारा कर्नाटक है वहाँ से शायद गोल्ड को लाया जाता होगा। हड़प्पा के जो सभ्यता के जो लोग हैं वो शायद गोल्ड को कर्नाटक से लाते होंगे। And precious stones from the present day Gujarat, Iran and Afghanistan. और जो बहुत ही कीमती कीमती जो पत्थर हैं, ठीक है, बहुत सारे पत्थर है ना, जैसे नीलम होता है, या पोखराज होता है, इस तरह के बहुत इंपॉर्टेंट पत्थर होते हैं। ये सारे पत्थर आर्कियोलॉजिस्ट का, हिस्टोरियंस का ये भी मानना है कि वो कहाँ से लाते होंगे भाई, गुजरात, आज के जो गुजरात है या ईरान, अफगानिस्तान है। ईरान जो है कहाँ पे भाई, हमारा पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान के जस्ट ऊपर एक कंट्री है उसको ईरान कहते हैं, ठीक है। तो ईरान अफगानिस्तान से वो लेके आया करते होंगे, ठीक है। चलिए हम आगे चलते हैं फिलहाल, ठीक है। Food for peoples in the cities. अच्छा, सिटीज़ के जो लोग हैं वो किस तरह का फूड खाते होंगे, पसंद करते होंगे, वो भी हम देखते हैं। चलिए, while many people lived in the cities, other living in the countryside grew crops and reared animals. ठीक है, बहुत सारे लोग जो हैं वो सिटीज़ में रहते हैं, सिटीज़ मीन्स जो शहरों में रहते हैं, पर बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो कंट्री साइड, कंट्री साइड में मतलब कि गाँव में रहते होंगे, और वो क्या करते होंगे, क्रॉप्स ग्रू करते होंगे। क्रॉप्स मीन्स जो फसल है वो उगाते होंगे, एनिमल को रियर करते होंगे, एनिमल रियर करना मतलब एनिमल्स को पालते होंगे। These farmers and herders supplied food to craft person, scribes and rulers in the cities. अच्छा, यही जो फार्मर्स हैं यही फसल को उगा के वो शहरों में जो रूलर्स हैं, जो क्राफ्ट पर्सनस हैं, स्क्राइब्स जो हैं, इनको वो भेजते होंगे बड़े बड़े शहरों में। जैसे आज भी शहरों में तो फसल उगाया नहीं जाता है, फसल उगाया कहाँ जाता है भाई, गाँव में उगाया जाता है, और गाँव में ये फसल उगा के ये शहरों में भेज देते हैं, जिससे कि हम सभी को अनाज मिल सके, फल सब्जियाँ मिल सकें, है ना। We know from remains of the plants that the Harappans grew wheat, barley, pulses, peas, rice, sesame, linseed and mustard. अच्छा, आज हड़प्पा के लोगों के बारे में, हड़प्पा सिटी के लोगों के बारे में हम बहुत सारी चीज़ें जानते हैं, जिसमें कि ये बात भी है कि उस समय के जो लोग हैं क्या-क्या चीज़ उगाते होंगे, क्या किन-किन फसलों का लगाते होंगे, जिसमें कि वीट है, वीट मीन्स गेहूँ, बार्ली मीन्स जौ, पल्सेस मीन्स जो दाल है, ठीक है, पीस मतलब मटर, ठीक है, राइस मीन्स राइस मीन्स तो जानते हैं चावल जो है, सेसमी, सेसमी मतलब जो होता है आपका कह सकते हैं कि बहुत सारी सीड्स होते हैं ना, जो तिल होता है, ठीक है, लिनसीड, ठीक है, मस्टर्ड का भी यूज़ करते होंगे, मस्टर्ड मीन्स जो आपका सरसों होता है ना, सरसों की सरसों, ये सारी चीज़ों को लगाते होंगे, ठीक है। A new tool the plough was use to dig the earth for turning the soil and planting seed. अच्छा, इसके अलावा टूल्स भी बहुत सारे मिले हैं, टूल्स मीन्स जो हथियार है, ठीक है। अच्छा, खेती करने के लिए आप अगर आप में से कोई भी अगर गांव गया होगा या आपका जो घर है गांव में है या आपका जो गांव से रिलेटेड आप जगह गए होंगे, तो आप देखेंगे कि गाँवों में खेती के लिए बहुत सारे टूल्स, बहुत सारे औजार यूज़ होते हैं, जिसमें एक प्लग भी होता है। प्लग मीन्स होता है हल, इसको हिंदी में हल कहते हैं। हल क्या होता है, हल का यूज़ होता है मिट्टी की खुदाई करने के लिए। जैसे कि आप फसल को उगाना चाहते हैं मिट्टी में, तो सबसे पहले आपको मिट्टी को खोदना पड़ेगा ना, तब तो जाके आप उसमें बीज डालोगे, और बीज को ऊपर से आप मिट्टी डालने के बाद इसको सिंचाई करना पड़ेगा, मतलब पानी वानी डालनी पड़ेगी, खाद डालना पड़ेगा, तब तो जाके आपका फसल रेडी होगा, ठीक है ना। तो ये जो फसल को उगाने के लिए, मिट्टी को खोदने के लिए प्लग का यूज़ होता है, मतलब हल का यूज़ होता है। ये आप पिक्चर में देख रहे होंगे, ये एक्चुअली एक लकड़ी का हल है जिसका यूज़ किस लिए किया जाता है, मिट्टी को खोदने के लिए, ठीक है, जिससे कि मिट्टी को खोदा जाए और इसमें सीड्स लगाया जाए। While real plough which was probably made of wood have not survived, ठीक है। अच्छा, जो लकड़ी की जो प्लग होती होगी शायद वो सर्वाइव नहीं कर पाई है, सर्वाइव क्योंकि लकड़ी तो सड़ जाता है ना, कीड़े लग जाएंगे। तो toy model have been found, ठीक है, इसकी जो टॉय मॉडल है, टॉय मॉडल मीन्स इससे जो हूबहू मिलती जुलती सी मॉडल है वो वो बनाई गई है, यहाँ पे देख सकते हैं आप फिलहाल।
As these region doesn't, uh, does not receive heavy rainfall, some from the, uh, uh, some form of irrigation may have been used. अच्छा, ये जो हड़प्पा का जो साइट है, मोहनजोदड़ो का साइट है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी बरसात तो होती नहीं है। आज भी देखिए कि बाकी, अ, जो राजस्थान का जो एरिया है या इसके ऊपर का जो एरिया है, यहाँ पे बहुत अच्छी बारिश तो होती नहीं होगी, होती नहीं है आज भी। पर यहाँ पे इसका मतलब ये है कि ये खेती करने के लिए कोई ना कोई इरीगेशन मेथड यूज़ करते होंगे। इरीगेशन मतलब वो तरीका जिससे कि आपके खेतों तक पानी पहुँच जाए, उस मेथड को ही हम इरीगेशन कहते हैं, सिंचाई कहते हैं, ठीक है ना। This means that water was stored and supplied to the field when the plants were growing. इसका, अ, यही, ये जो, अ, इरिगेशन का तरीका है, ये जो सिंचाई का तरीका है, ये तरीका क्या होता है, इसमें पानी को कहीं ना कहीं इकट्ठा किया जाता है और इकट्ठा करके आपके जो खेत हैं वहाँ तक इसको उस समय पहुँचाया जाए जबकि आपके प्लांट ग्रो कर रहे हैं। आपके प्लांट जब बढ़ रहे हों, जब आपने सीड डाल दिया हो, तब तो आपका पानी चाहिए ना भरपूर मात्रा में, तब तो जाके आपके प्लांट्स को पानी मिलेगा और वो बड़े होंगे। द हड़प्पा, इसके बाद हम लोग देखें the Harappans reared cattles, sheep, goats and buffaloes. इसके अलावा, अलावा भी हड़प्पा कल्चर के जो लोग हैं, हमारे जो पूर्वज हैं, वो क्या, अ, रियर करते थे, क्या वो पालतू, अ, पालते थे, कैटल्स पालते थे। कैटल्स मीन्स मवेशी, बहुत तरह के मवेशी पालते थे, जिसमें कि शीप्स होते हैं, गोट होता है, बफेलो होता है। शीप्स मतलब भेड़ बकरियाँ या, अ, बफेलो मीन्स जो भैंस होता है। Water and pastures were available around settlement. जो वाटर है, जो पीने का जो पानी है और जो पाश्चर है मतलब चारा, ठीक है, क्योंकि आप अगर मवेशी पाल रहे हैं तो उनको चारा भी तो चाहिए, खाने पीने की जो चीज़ें चाहिए वो उनको आसपास ही उनको मिल जाती हैं। क्योंकि आज भी देखिएगा जो राजस्थान या पाकिस्तान का जो एरिया के आसपास जो है चारा की कमी नहीं है, इसलिए यहाँ पे बहुत ज़्यादातर घरों में, ठीक है ना, आपको मवेशी मिल जाएँगे, ठीक है, क्योंकि ईजिली अवेलेबल है वहाँ पे चारा, ठीक है, आप, अ, खाने की कोई कमी तो है नहीं, ठीक है, आराम से वहाँ पे मिल जाएगा। However in the dry summer months large herds of animals were probably taken to great distance in search of grass and water. ठीक है, पर कभी-कभी ऐसा भी होता था जब ड्राई सीजन आता था, ड्राई सीजन में सूखे का मौसम जब आता था तो बड़े-बड़े जो एनिमल्स के हर्ड्स, हर्ड्स मीन्स होता है झुंड, बड़े-बड़े जो एनिमल्स के जो झुंड है वो पानी की तलाश में, चारे की तलाश में दूर-दूर तक उसे ले जाया जाता था। किस लिए? अगर पानी और खाना ही नहीं होगा तो इंसान क्या, जानवर भी तो जिंदा नहीं रहेंगे। सॉरी सॉरी सॉरी, ठीक है, ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए, अ, इंसान क्या, जानवर भी जिंदा नहीं रहेंगे। Large herds of animals were probably taken to great distance in search of grass and water, वही हमने पढ़ा ना। They also collected fruits like, uh, be-, uh, bear, caught fish and hunted wild animals like the antelopes. ठीक है, इसके अलावा भी वो, uh, जो है क्या इकट्ठा करते थे, जो वाइल्ड बेर होते हैं ना वो इकट्ठा करते थे, फिशेस पकड़ते थे, फिशेस मीन्स जो मछलियाँ पकड़ते थे, वाइल्ड एनिमल्स को वो पकड़ते थे, एंटीलोप्स को पकड़ते थे, ये भी उनके फूड का एक हिस्सा था। ठीक है, एक closer look Harappan town in Gujarat. अच्छा, गुजरात के जो हड़प्पन टाउन के बारे में थोड़ा सा और जानकारी हम लेते हैं। अच्छा, इसके पहले हमने जो सिटीज़ हैं अलग-अलग हड़प्पन सिटीज़ के को मैप में देखा ना, जो फर्स्ट या सेकंड पेज में ही था जब हमने चैप्टर स्टार्ट किया था, ठीक है, तो उसके बारे में ही हम देखते हैं। देखिए, the city of Dholavira was located on Khardier Byat in the Rann of Kutch. ठीक है, आज का जो हमारा जो रण ऑफ कच्छ है, गुजरात का जो एरिया है, वहाँ पे आपने धोलावीरा धोलावीरा सिटी को आपने देखा, अ, अ, where there, uh, was fresh water and fertile soil. और ये जो एरिया है, ये जो जगह है, यहाँ पे पा-, फ्रेश पानी की, फर्टाइल सॉइल की कोई कमी नहीं है।
Unlike some of the other Harappan cities which were divided into two parts, ज़्यादातर जो सिटीज़ हैं जो कि दो पार्ट्स में डिवाइडेड थी, पर ये जो धोलावीरा का जो एरिया है, Dholavira was divided into three parts. क्योंकि हमने जब ये चैप्टर स्टार्ट करा था, दो, दो मोहनजोदड़ो, हड़प्पा और जो लोथल का जो साइट था वो दो हिस्सों में बटा हुआ था ना, एक अपर साइड एक लोअर साइड। पर ये जो सिटी है, धोलावीरा का जो सिटी है, ये तीन हिस्सों में बटा हुआ है, थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है। किन क्या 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 वो पार्ट्स है वो देखते हैं। And each part was surrounded with massive stone walls, और हर जो पार्ट है, हर जो हिस्सा है वो ऊंचे ऊंचे दीवारों से घिरा हुआ है। विच एंट्रांसेज थ्रू गेटवे, और इसमें ऊंचे ऊंचे गेट्स भी हैं, ठीक है, जिससे होकर के आप इन, ये जो पार्ट्स हैं इन, इन कमरों में या इन एरिया में आप दाखिल हो सकते हैं, जा सकते हैं। There was also a large open area in, in the settlement, और इसके अलावा भी यहाँ पे बहुत लार्ज बड़े बड़े एरियाज है, खुले एरियाज, खुले जगह हैं, where public ceremonies could be held, जहाँ की पब्लिक सेरेमनीज, पब्लिक सेरेमनीज होता है ना, जैसे कि शादी या फेस्टिवल्स, ये इस तरह की जो पब्लिक सेरेमनीज है उनको शायद यहाँ पे मनाया जाता होगा। Other find include large letters of Harappan scripts, ठीक है, इसके अलावा भी यहाँ पे क्या मिले हैं, बड़े-बड़े हड़प्पा के जो स्क्रिप्ट्स हैं, हड़प्पा के जो समय के जो कुछ ल-, ल-, जो स्क्रिप्ट्स हैं, स्क्रिप्ट्स मीन्स कह सकते हैं कि उस समय के पेपर्स तो लिखते नहीं होंगे, लेकिन किसमें लिखते होंगे भाई, पत्थरों में वो खुदवा के लिख दिया करते होंगे। तो ऐसी बहुत सारी जो स्क्रिप्ट्स हैं पत्थरों के ऊपर लिखी हुई, उनके समय की लिखी हुई कुछ जो चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें मिली हैं, ठीक है। That were carved out of white stones, जो कि वाइट स्टोन्स के ऊपर लिखी गई हैं, and perface perhaps inlaid in wood, और शायद इनको वुड के ऊपर भी उकेरा गया होगा, मतलब लिखी गई होंगी। This is a unique find was generally Harappan writing was has been found on a small object such as seals. मतलब ये जो है बहुत ही जनरली यूनिक है, यूनिक मीन्स बहुत ही uh, अलग है कह सकते हैं। और जनरली इसमें जो हड़प्पा की जो राइटिंग है, उस समय की जो राइटिंग है वो सारी चीज़ें यहाँ पे मिली हैं। और ये जो ऑब्जेक्ट्स हैं काफ़ी छोटे-छोटे हैं, स्मॉल हैं, ठीक है, जैसे कि छोटे-छोटे जो सील्स होते हैं ना, तमका जो होता है, ठीक है, जो कि यूज़ किया जाता है एज अ सिंबल, ठीक है, वो सारी चीज़ें मिली हैं। The city of Lothal stood beside a tributary of the Sabarmati in Gujarat. अच्छा, साबरमती रिवर कहाँ पे भाई? अच्छा, गुजरात में। साबरमती रिवर जो है एक ट्रिब्यूटरी है, ट्रिब्यूटरी मतलब एक दूसरे रिवर से कट के ये साबरमती रिवर गुजरात की तरफ जाती है, close to the Gulf of Khambhat. अच्छा, Gulf of Khambhat, Gulf of Khambhat आपका गुजरात में मिलेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे आके ये जो आपकी साबरमती रिवर मिलती है, इट वाज सिचुएटेड, और यहीं पर लोथल जो साइट है वो भी मिलेगा। It was situated near where raw material such as semi precious stones were easily available. अच्छा, यही जो सिटी है, लोथल जो सिटी है, यहीं पर वो जो प्रीसियस स्टोन्स हमने जो जिसके बारे में बात किया था ना, पन्ना, हीरा, ठीक, हीरा नहीं कह सकते हैं कि आपका जो नीलम है या पोखरा जो वैल्यूएबल स्टोन्स हैं, वो सारी स्टोन्स जो है यहाँ पे पाई जाती होंगी, ठीक है। This was important centre for making object out of stones, shells and metals, ठीक है। ये जो है सबसे one of the important site है जहाँ पर ये सारी चीज़ें स्टोन से जो बनी हुई चीज़ें बनाई जाती होंगी, ठीक है। There was also store houses in the city. इसके अलावा यहाँ के जो सिटी में जो हाउसेज मिले हैं वहाँ पे स्टोर हाउसेज भी मिले होंगे, है स्टोर हाउसेज में जहाँ पे चीज़ें इकट्ठा कर सकें। Many seals, seals and sealings, the impressions of seals on the clay were found in these store houses. इसके अलावा भी ये जो सील्स है या सीलिंग्स है यहाँ पे पाए गए हैं, स्टोर हाउसेस मिले हैं यहाँ पे। स्टोर हाउसेस मीन्स जहाँ पे चीज़ें जमा करके रखा जा सके, ठीक है, ये सारी चीज़ें मिली हैं।
A building that was found here was probably a workshop. यहाँ पे बिल्डिंग्स, ऐसा ऐसा बिल्डिंग भी मिला है जिसको शायद एज अ वर्कशॉप यूज़ किया जाता होगा। वर्कशॉप मीन्स जहाँ पे चीज़ें बनाई जाती होंगी, नई नई चीज़ें बनाई जाती होंगी फॉर मेकिंग बियर्ड्स, ठीक है, बियर्ड्स बनाने के लिए। बियर्ड्स मतलब वो जो आपने छोटी सी नक्काशी की एक छोटी सी सील देखी ना, वैसी बियर्ड्स बनाई गई होंगी। पीसेस ऑफ स्टोन, बहुत सारी स्टोन्स के पीसेस मिले हैं। Half made beards, half made मतलब जिसमें कि छोटा छोटा नक्काशी करके उन्होंने आधा ही उसको बना के छोड़ दिया गया है, ऐसा भी बहुत सारा सील्स मिला है। Tools for bed making, bed को बनाने के लिए जो टूल्स, बहुत ज़्यादा जो हथियार या जो औजार यूज़ होते हैं वो सारी टूल्स भी मिले हैं। And finish beds have also been found here, ठीक है, और जो फिनिश बेड है वो सारी चीज़ें भी यहाँ पे पाई गई हैं, ठीक है। अच्छा, सील्स एंड सीलिंग्स क्या है, यहाँ पे एक छोटा सा कंटेंट है वो पढ़ लेते हैं फिलहाल, ठीक है। Seals have been use to stamp bags और packets containing goods that that were sent from one place to another. अच्छा, जब कोई भी चीज़ एक जगह से दूसरे जगह ऑब्जेक्ट को हम भेज भेजते थे तो उन ऑब्जेक्ट्स के ऊपर एक सील का निशान, एक होता है ना मोहर जो जिसको बोलते हैं, जैसे कि आप कोई भी चीज़ में मोहर मारते हैं ना, जिससे कि आपको पता चले कि भाई ये फलाना फलाना जगह से आया हुआ है, तो ऐसी सील्स बनाई जाती थी ताकि इससे आप मोहर के जैसा, आप एक स्टैम्प के जैसा यूज़ कर सकें, ठीक है। A layer of wet clay was applied on the knot and the seal was pressure on it. अच्छा, एक uh, मिट्टी का एक लेयर एक uh, डाला जाता था इस सील के ऊपर, और इस सील को अच्छे से जिसके ऊपर आपको मोहर या जो सील आपको निशान डालना है उसके ऊपर अच्छे से बहुत जोर से प्रेस कर दिया जाता था। The impression of seal is known as a sealing. अच्छा, यही जो सील का जो निशान है, ये जो मोहर का जो निशान है, इसी को हम क्या कहेंगे, सीलिंग का निशान, या इस प्रोसेस को सीलिंग कहेंगे। Okay, If the sealing was intact, one could be sure that the good had arrived safely. अगर उस प्रोडक्ट के ऊपर ये जो सीलिंग का निशान है वो अच्छे तरीके से है तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास जो सामान है वो सही तरीके से, अच्छे तरीके से पहुंच गया है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है the mysteries of the end. अच्छा, बाद में इस शहर का हड़प्पा का क्या हुआ नहीं हुआ उसके बारे में भी कुछ मिस्ट्रीज हैं, उसको थोड़ा बहुत जान लेते हैं। Around 3900 years ago we find the beginning of major changes. अच्छा, आज से करीब करीब 3900 साल या 4000 साल बोल सकते हैं करीब करीब, ठीक है, हमने कुछ बहुत ही ड्रास्टिक मेजर चेंजेस देखे हैं। क्या क्या वो चेंजेस थे? People stop living in many of these cities. धीरे धीरे लोग जो हैं इन बड़े शहरों में, जो हमने शहरों का नाम पढ़ा ना, इन शहरों में वो रहना वो छोड़ देते हैं। Writing seals and weights were no longer used. अच्छा, ये जो सील्स का इस्तेमाल करना या वेट्स का इस्तेमाल करना वो धीरे धीरे छोड़ देते हैं। Raw materials brought from a long distance become rare. धीरे धीरे वो जो बहुत दूर दूर से रॉ मटेरियल्स को लाते थे वो धीरे धीरे वो लाना भी छोड़ देते हैं। In Mohenjodaro we find that garbage piled up on the street, the drainage system broke down. इसके अलावा भी मोहनजोदड़ो में हमें बहुत सारा ऐसा एविडेंसेस मिला है जहाँ पे हमने क्या देखा है कि भाई एक जगह बहुत ज़्यादा गार्बेज इकट्ठा हो गया, गार्बेज मीन्स कचरा जो इकट्ठा हो गया है, या जो मोहनजोदड़ो में या हड़प्पा में जो ड्रेनेज सिस्टम है वो टूट फूट गया है, उसका अच्छे से मेंटेनेंस नहीं हुआ है। And new less impressive houses were build, और बाद के जो हाउसेज है उसका जो स्ट्रक्चर है बहुत अच्छा नहीं है या बहुत सुंदर नहीं है, जो बाद में जो हाउसेज बनाई गई हड़प्पा या मोहनजोदड़ो में।
इवन ओवर द स्ट्रीट, इसके अलावा जो बाद की जो स्ट्रीट्स हैं, बाद के जो रास्ते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव, बहुत ज़्यादा, अ, इंजीनियर्ड नहीं थे, ठीक है। Why did all this happen, अच्छा ये सारा जो घटनाएँ हैं ये क्यों घटी होंगी, इसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे। वी आर नॉट श्योर, अच्छा इसके बारे में हमें ज़्यादा जानकारी तो है नहीं भाई, ये सारी जो चेंजेस हैं ये क्यों हुई, किस लिए हुई। बाकी जैसे आगे धीरे धीरे रिसर्च होंगे, हमारे हिस्टोरियंस आर्कियोलॉजिस्ट इसके बारे में पता लगाएँगे तो धीरे धीरे हमें बात पता चलेगी। Some scholar suggest that the river dried up. बहुत सारे स्कॉलर जो हमारे, अ, अ, वक्ता हैं, बहुत सारे जो इसके बारे में जो रिसर्च करते हैं, हिस्टोरियंस हैं, हमारे इतिहासकार हैं, उनका ये मानना है कि ये जो शहर है, ज़्यादातर जो शहर है बड़े-बड़े रिवर्स के आसपास बसे थे ना, ये रिवर्स धीरे-धीरे सूख गई। Other suggest that, uh, that, uh, there was deforestation. बहुत लोगों का ये भी मानना है कि यहाँ पे जो है आ-, आसपास जो जंगल हुआ करते होंगे, जो वो, उसका वो डिफॉरेस्टेशन हो गया होगा। डिफॉरेस्टेशन मतलब सारा का सारा जंगल डिस्ट्रॉय हो गया होगा या काट दिया गया होगा, शायद इस वजह से भी ये सारे चेंजेस आया होगा। जैसे कि सपोज जो नेचुरल डिजास्टर होता है ना, जैसे फ्लड या, अ, स्टॉर्म, इस तरह का कुछ ना कुछ हुआ होगा, ठीक है। इसके अलावा भी this could have happened because fuel was required for baking bricks and for smelting copper ores. क्योंकि ये जो डिफॉरेस्टेशन का जो, अ, तर्क है ये ज़्यादा सटीक इसीलिए भी बैठता है कि उस समय के जो लोग हैं ब्रिक को बेक करने के लिए, ब्रिक को पकाने के लिए शायद वुड का इस्तेमाल करते होंगे, जिस कारण से उन्होंने बहुत सारी लकड़ियाँ, बहुत सारे पेड़ काट दिए होंगे, जिससे कि डिफॉरेस्टेशन के कारण यहाँ पे नेचुरल डिजास्टर, यहाँ पे जो प्राकृतिक आपदाएँ आ गई होंगी, जैसे कि फ्लड आ गया होगा, बाढ़ या आंधी आ गया होगा, जिससे कि ये सारी चीज़ें उजड़ गई होंगी, ठीक है। Beside grazing by, uh, large herds of cattle, ये भी बहुत लोगों का मानना है कि बहुत बड़े जो कैटल का, मवेशियों का झुंड ने यहाँ पे, अ, अ, चारा जो है चर लिया होगा, शीप्स गोट ने यहाँ पे ग्रीन, अ, ग्रीनरी जो है, यहाँ की जो फसलें हैं, यहाँ की जो पेड़ पौधे हैं वो सारे को खा लिया होगा। In some areas there were floods, और इस वजह से यहाँ पे बहुत बड़े बड़े बाढ़ आए होंगे। But none of these reasons can explain the end of all the cities. पर इन सभी, अ, जो तर्क हैं, इन सभी तर्कों के, अ, से ये बात पूरी तरह से हमें समझ में नहीं आता या सिद्ध नहीं होता है कि इन सिटीज़ का बाद में क्या हुआ होगा। Flooding of river drying up could have had an effect in all only some areas. ये जो अगर रिवर्स में फ्लड आया होगा या रिवर अगर सूख गया होगा, इससे कुछ एक एरिया में ये, अ, प्रभाव पड़ सकता है क्या, पर क्या सभी एरियाज में सेम जैसा प्रभाव पड़ेगा, ये थोड़ा मानना थोड़ा कठिन है और इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी अभी अवेलेबल फिलहाल तो नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं। It appears as if the rulers lost control. ये भी बहुत सारे हिस्टोरियंस का, आर्कियोलॉजिस्ट का मानना है कि शायद उस समय के जो रूलर्स हैं, राजा महाराजाओं का कंट्रोल जो है इस अपने एरिया से, अपने राज्य से हट गया होगा, चला गया होगा। In any case the effect of the change are quite clear. इन सभी जो हमने कारण या रीजंस बताए हैं, इसमें एक बात तो समझ में आती है कि ये सभी रीजंस की वजह से कुछ ना कुछ यहाँ पे प्रॉब्लम्स हुई होंगी, जिसके कारण ये जो हमारी जो इतनी एडवांस सिटीज़ है, हड़प्पा मोहनजोदड़ो जैसी जो सिटीज़ है, ये डिस्ट्रॉय हो गई हैं। Cities in Sindh and West Punjab present day Pakistan were abandoned. और इसी वजह से हमारी जो आ, आज के जो सिंध और पंजाब की जो सिटीज़ हैं जो कि आज पाकिस्तान में पड़ जाती हैं, वो धीरे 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 क्या हो गई, ये इसमें डिस्ट्रक्शन हुआ और धीरे धीरे लोग यहाँ पे छोड़ते चले गए और कुछ ना कुछ धीरे धीरे ये सूना हो गया। While many people moved into newer smaller settlements to the east and south.
और ये भी पॉसिबिलिटीज़ हैं, ये भी मानना है, ये भी हो सकता है कि यहाँ पे जो लोग रहते होंगे मोहनजोदड़ो या हड़प्पा में जो लोग रहते होंगे वो छोटे-छोटे स्मॉलर या छोटे-छोटे ग्रुप्स में ईस्ट या साउथ की तरफ चले गए होंगे और वहीं पर वो रहने लगे होंगे। New cities emerged about 1400 years later. और इसके जो 1400 साल बाद, करीब करीब ये हम, अ, 4000 साल पहले की बात कर रहे हैं ना, तो इसके 1400 साल बाद की बात हम कर रहे हैं। मतलब मान के चलिए तो आज से, अ, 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 यदि 4000 है तो करीब करीब आप मान के चलिए तो, अ, छत-, अ, twenty four, अ, twenty six hundred years ago की बात है कि ये जो नई नई जो सिटीज़ हैं, बाद की जो सेटलमेंट्स हैं वो पनपी बड़ी, ठीक है, विकसित हुई, ठीक है, ये हिस्टोरियंस का, आर्कियोलॉजिस्ट का मानना है, ठीक है। अच्छा, ये जो लेटर, अ, अ, बाद की जो 1400 साल की के बाद की बात है, ये हम, अ, Chapter 6 और 9 में पढ़ेंगे। और फिलहाल ये चैप्टर तो यहाँ पे कुछ है नहीं, फिलहाल एक इजिप्ट के बारे में एक छोटा सा कंटेक्स्ट यहाँ पे दिया हुआ है, उसको आप देख लीजिएगा। और इसके बाद आपके चैप्टर्स के जो NCERT के क्वेश्चंस होते हैं वो आप बनाइएगा। अ, सा-, अ, हो, अ, अगर आपको इस चैप्टर में या क्वेश्चंस में कहीं भी कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो फिर आप कमेंट कीजिए, तो अगर आप बोलते हैं तो हम ये क्वेश्चंस हम करवा देंगे। इसके बाद जो हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर है वो Chapter 5 होगा। तो Chapter 5 हमारा है what about, uh, uh, what books and burials tells us. किताबों और ब्यूराइल्स से हमें क्या पता चलता है। ब्यूराइल्स मतलब होता है ना कब्र, ठीक है, इन सभी चीज़ों से हमें क्या पता चलता है। अच्छा, ये जो चैप्टर है हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, पढ़ेंगे। फिलहाल, अ, इसके, अ, अलावा भी जो है इससे पहले की जो और 3 चैप्टर्स हैं, अ, Chapter 1, 2 एंड 3, ये सारे चैप्टर्स हमारे प्लेलिस्ट में ऑलरेडी अवेलेबल हैं, आप चाहे तो उन चैप्टर्स को पढ़ सकते हैं। और इसके अलावा कोई भी आपके कमेंट्स एंड सजेशंस हो तो आप प्लीज़ कमेंट करके हमें बताइए, जिससे कि हम, अ, अपने लेक्चर वीडियोस को और थोड़ी इंप्रूव कर सकें, इसमें और चेंजेस ला सकते हैं। ओके, तो तब तक के लिए यहीं पर हम स्टॉप करते हैं। तो थैंक यू।